हेलो माता जी प्रणाम आशिर्वाद बिटे माता जी सब काम उल्टी उल्टे हो रहे हैं बहुत तरह सान हो गया हूं मैं तो कोई भी काम सीधा करने जा उल्टा ही हो रहा है तरिवार एक नहीं है बच्छे लोग भी दर दर भाग रहे हैं यह हो और आप का तो पूरा परिवार रही है अस्ति भी थे हैं बेटे अबना जीवन में सुधार की बाते करते हैं वह सब इसे पूरा जीवन बरबाद हो जाता है बेटे जीवन में संगर्स कितना होता है उतार चड़ा कैसा होता है यह आप भली भाती जानते हैं लेकिन आपके घर में जो दोस है वो दोस रही भूमी हो गई है करबल चल किया जारा आपने घर में हुआ है चोटे चोटे कारण पूर असथ घर से प्रवेश कर जाती है में जी जिस घर में जाएदा किल किल होती है जिस घर में ज्यादा पूजा नहीं होती है जिस घर में बड़े बुजर्गों का सम्मान नहीं करते तो उस घर में नकार आत्मा कूर जाएं प्रेत बादा ब्याप जाती है और वही कंडिशन अपने घर में हैं तो इस सब को ठीक करने के लिए यह सारी कंडिशन ठीक हो विचार एक मत हो सब के इस विशय को विशेज ध्यान रखते ह माईया की क्रपा से धिक हो सुलब हो लुकि का अने जीवन की सर्व मनुरत पूरन हो तें हैं और अपने घर में में रोगी Самे शारीर में रोग व्याप्त गया है और क्योंकि आपके ना कलेजे में जलन होती है खाना पच हो रहा है भूक नहीं लगती आपको नीद नहीं लगती है आपको आप रोग कभी सिकार हो गए हो और आपके घर के लोग मानसिक रोग के सिकार हो गए हैं क्योंकि उन्हें अच्छी बात अच्छी नहीं लगती है और किस कि विचार एक होने चाहिए तब उस घर में भागवान भी निवाद को आप को यह ति